नमस्कार बहुत स्वागत है आपका मैं हूँ आपके साथ रितू ग्यानवानी आप देख रहे हैं सत्ता का महसंग्राम दोजार चौबीस लोग से बाद चुनाफ की तैयारियां जोरो पर हैं और इसी बीच कॉंग्रिस को लगाता जटके पर जटके लग रहे हैं और इसी कड आप जिच्छति इस गड़ में भी कुछ ऐसा ही देखने को मिला देखे रिपोर्ट पिछले विधान सभा चुनाव में करारी हार से पस्त कॉंग्रिस को एमपी में लगातार जटके पर जटके लग रहे हैं विधान सभा चुनाव के नतीजों के बाद से जहां कॉंग्रिस में भग्गर मची है वहीं बीजेपी बाहें फैला कर कॉंग्रिस छोड़कर आने वाले नेताओं का स्वागत कर रही है बीजेपी ने प्रदेश में कॉंग्रिस को एक और बड़ा जटका दिया कॉंग्रिस की वरिष्णेता सुरेश पचोरी, पूरुसांसत गजेंदर सिंग राजुखेडी, पूर्विधायक संजेश शुकला, विशाल पतेल, अर्जुन पलिया, आलोक चंसोरिया, भोपाल के पूरुजिला अध्यक्ष कैलाश मिश्रा, योगेश शर्मा, अतुल शर हैं, वो बड़े असहज करने वाले हो, आप कहेंगे एक दो का उल्लेग करिए, मैं डिफेंट प्रोडेक्शन मिनिस्टर रहा हूँ, कभी भी सेला के शोरे पर प्रिष्ण बाचक चिन्न नहीं लगाये जाता, सबूत की बात नहीं क्रहीं जाता, कॉंग्रेश चोर बीज़ेपी में शामिल होने वालों का पाटी नेता उन्हें स्वागत किया, मुक्यमंद्री मोहन यादव, पाठी के प्रदेश अध्यक्ष वीरी शर्मा, पूर्व सीम शिवरासिंग चोहान, लोगसमच नाप्रभाई डॉक्टर महेंदर सिंग, मंत्री के लाश विज़ेवर गिये और नरोत्तम मिश्रा ने साफा पहना कर उनका स्वागत किया, इस मौकी पर सीम डॉक्टर मोहन यादव ने कॉंग्रेस में मची भगदर को लेकर चुटकी ली, कहा कि अब तो आलम ये है कि आगे-ागे राहुल गांधी जा रहे हैं और पीछे से कॉंग्रेस साफ हो रही है, पूर्व सीम शिवरा सिंग ने कहा कि अब कॉंग्रेस खत्म होने के कगार पर है, अरे अच्छे नेता, इस नेत्रत्व के कारण परेशान होके, दिसाहीन, गतीहीन, पता ही नहीं भाया क्या कहेंगे, क्या करेंगे, तो ये तो बंटा-ढ़र करने निकले हैं, और इसलिए कांग्रेस अब समाप्त होने की ओर है। उदर कॉंग्रेस चोर बिजेपी में शामिल होने वालों पर कॉंग्रेस की तरफ से जीतू पटवारी का बयान आया। एंपी में ही नहीं 36 गड़ में भी लगे, जहां पूर्व विधायक चुनिलाल साहू, OBC कॉंग्रेस के पूर्व अध्यक्ष चॉलेश्व चंद्राकर और अजे बंसल ने भी कॉंग्रेस से स्तीवा दे दिया। इस तरह आमचनाओं से पहले कॉंग्रेस को MP से लेका 36 गड़ तक एक की बाद एक जटके लगने का सिलसला जारी है। ब्यूर रिपोर्ट न्यूस 18 जाए तो यहां पर रक्षा मंत्राले में रज्यमंत्री बने कॉंग्रेस से उन्होंने 52 साल का पुराना नाता तोड़ दिया दर्शात आए कि किस तरह से मोबंग कॉंग्रेस नेताओं का हो राहे लगातार। गजेंद्र सिंग राजु खेडी का अगर जिक्र किया जाए तो 1998 से 1999 तक कॉंग्रेस सांसद रहे, 1999 से 2004 तक कॉंग्रेस सांसद रहे, 2009 से 2014 तक कॉंग्रेस सांसद वो रहे। वहीं जिक्र अगर संजेश शुकला का यहाँ पर किया जाए, 2018 में इन दौर एक से कॉंग्रेस से विधायक बने, 2023 में विजवर्गी के खिलाफ वो लड़े, घोशत संपत्ती 200 करोड से अधिक, लंबे वक्त से सक्रिये थे पर उन्हें 18 में मौका मिला, 23 में मिला, 23 में हला विजवर्पी के मनूज पटेल से वो हार गए पूरी तरह से भंगों जुका है, जो तवज्व मिलनी चाहिए, कॉंग्रस नेताओं को समय रहते, वो नहीं मिल पाती और ये वक्त आता है, ऐसा सला मिलता है कि उन्हें पार्टी छोड़ देनी पड़ती मोभंक से जादा रितू, इसे हम ये कहेंगे कि भाई बहुत जादा भविशव कंग्रेस में नेताओं को नजर आ नहीं रहा है, बहुत सारे बड़े बड़े नेता हैं, और अब एक दूसरी एक और ये भी बात है कि अब युवाँ को कंग्रेस में आगे बढ़ाने की कोश शुर ही है, दूसरा ऐसे में जो वरिष्ट नेता है, बहुत सीनियर नेता है, बड़े तज्यूर वेकार नेता है, और अनने लगार है कि अनने भी लग रहा है, पही बड़े वज़े हैं ने बहुत वक्त लग जाएगा. संजेश शुकला का जो परिवार है वो पुराना भाजबाई हम कहें BJP से जुड़ा रहा है वो परिवार काफी मजبOOT परिवार माना जाता है 에게 मालवा की सियासत में आईंदौर की सियासत में बड़ा चेहरा रहे हैं संजेश शुकला और अब वो BJP में आ गये हैं दूसरा सुरेश पचौरी का जिक्र कर रहे थे आप सुरेश पचौरी का आपने ट्रेक रिकॉर्ड भी बताया सुरेश पचौरी की सियासत राजीव गांधी इंद्रा गांधी के समय की सियासत है पांच दशक का उनका साथ कॉंग्रेस के साथ रहा है अब अगर इस दौर में अगर वो छोड़ कर जा रहा है तो वाकई सवाल पैदा करता है कि आप अपने बड़े निताओं निताओं को भी अपने साथ जोड़ कर नहीं रख पा रहे हैं जो दशकों से आपके साथ रहे हैं यानि कि आप जोडने की कोशिश कर रहे हैं, आम जनता को नयाय दिलाने की बात करें, लेकिन आपके क्या आपके नेताओं को ही पार्टी में नयाय मिल रहा है, ये अपने आप में सवाल है, अगर बड़े नेता जा रहे हैं चोड़कर तो इसके पीछे कई बड़ी वजह हो सक तो यह भी हाला कि जो कॉंग्रेस आरूप लगाती है कि अलग-अलग एजंसियों का उपयोग कर प्रेशर बनाया जाता है लेकिन इतने बड़े नेता जिनका ठीक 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 लोटूंगी लोटूंगी प्रशांद आपके पास ममता भी लगातार हमार साथ जुड़ी देखे आप जब विधान सभा चुनाओं के नतीजे नहीं आये थे तब तक अगर हम बात करें तो कॉंग्रेस में शामिल होने वालों की जो है वो कतार भी लगी हुई थी और हमने देखा था कि किस तरीके से जो है वो धनकुमार साहिब ही जो है वो बीजेपी में जो है कॉ कॉंग्रेस के जो कई लीड नेता जो है वो बीजेपी में शामिल हो रहे है आज ही करकर हम बात करें तो चुनिलाल साहु जो अकल तरह के पूर विधायक है उन्हों ने बीजेपी जौईन की इसके साथ ही जो चंदे सेगर शुकलाएं जो महामंत्री हैं कॉंग्रेस के उन् त्य?! इस तरही हम बात करें तो यह जो है और बेक कई सारे बड़े नाम शायद हमें देखने को मिले फिलाल के लिए बहुत शुक्री है आप दोनों का ही आगे बढ़ते हैं और अब कॉंग्रेस की लिस्ट की बात करते हैं दूसरी लिस्ट कल आने का अनुमान है PCC Chief दीपक बैज ने वयान भी दिया है कल बाकी बचे पांच प्रत्याशियों की सुची आजाएगी बाकी बचे पांच चुनामों पर सहमती बन चुकी है कल CAC के बैठक के बाद नाम सामने आएंगे मेरे चुनाब लड़ने पर हाई कमान फैसला करेगा ये भी दीपक बैज ने कहा है क्या कुछ उन्होंने कहा है आईए सुनते है PCC अदेक दीपक बैज हमारे साथ मौजूद है उन्हें बात करते हैं पहली सुची जारी हो गई है और पांच नाम अभी और बचे है कब तक वो नाम आ जाएगे संभवता कल दूसरी CAC का मिटिंग है और जो हमारे पांच नाम बाकी है पांच लोगसभा में वो संभवता कल के CAC में फैनल हो जाएगा काफी मुस्कुरार है और आपके ऊपर जो है काफी फोकस है कि दीपक बैज लड़ेंगे और लड़ेंगे और हर बार जब आपसे सवाल पूछा जाता है तो इसी मुस्कुरार के हम देश के लिए चुनाव लड़ रहे हैं देश की आर्थे विवस्ता मजबुदी के लिए महंगाई के लिए बेरोजगारी के लिए देश की युवाव के लिए चुनाव लड़ रहे है इसलिए हमारा मुद्दा के लिए है हमारा विजन के लिए है सब चीज के लिए है इ जो बाकी से शेश पाच नाम भी उसमें कहीं कोई दिकत नहीं, कहीं कोई संसाय नहीं है, लबबग लबबपूरी नाम clear है, बस सीजी का मुहर लगना है, कल मुहर लग जाएगा, तो वो नाम भी clear हो जाएगा है। अरुन साओ कह रहे हैं कि सब हारे हुए जो चेहरे हैं उन पर दाव लगा रहे हैं इसका। तो वहीं कॉंग्रेस से लोग से बाद चुनाव 2024 के लिए अपनी पहली लिस्ट में 49 सीटों से प्रत्याशियों का ऐलान किया जिसमें 36 गड़ की 11 सीटों में से 6 पर प्रत्याशि घोशित हुए जिसमें पूर्वसीम भुपेश बगेल का भी नाम है बगेल को राजुनान गा उतारा गया है कॉंग्रेस की दरफ से 36 गड़ में तो राजनान गाव से अब जो है चुनाब लड़ने की तयारी में भुपेश बगेल हैं हाला कि वो केंद्रों में अभी नहीं जाना चाहते थे पर कहीं न कहीं अब आला कमान ने फैसला लिया है तो अब यह चुनाब वो लड़ेंगे और राजनान गाव से उनके नाम को चुना गया है राजनान गाव से मैदान में होंगे हाला कि फाइदा भी कहीं न कहीं कॉंग्रस को इसका मिल सकता है ओभी सी वर्ग से आते हैं और बड़ी संख्या में वहाँ पर ओभी सी वर्ग के लोग हैं तो इसका फाइ जो है कॉंग्रेस ने लिया है आगामी चुनाव बताएंगे कि आखिर ओबीसी फाक्टर कितना प्रभाव आखिर डालता है राजनान गाव में जो चहरे पर भरोसा जताया गया है वहाँ पर भुपेश बगेल आखिर किस तरज जीत हासल करते हैं कितना दम वहाँ पर दिखान पड़ता है यह वक्त दिखाएगा फिल्हाल यह जो नाम है फ्लैश हो रहे हैं यह आपको दिखा रहे हैं कि इन्हें मैधान में बीज़ेपी और कॉंग्रेस के द्वारा उतारा गया है क्या भुपेश बगेल डर गए हैं यह सवाल पूछ रही है 36 गर की सत्ता पर काबिज बीज़ेपी सत्तधारी पार्टी के सवाल पूछने के वज़ए वाजब है प्रदेश के पूरो मुख्य बंतरी और हाल ही में पाटन विधानसभा चनाव में विज़ेपागेल को मात देने वाले भुपेश बगेल राजजनान गाव से चनाव लड़ रहे हैं जबकि इसी भुपेश बगेल के ग्रे नगर में मौझूदा सांसद विज़े बगेल एक बार फिर लोगसभा के मैदान पर है उदर कॉंग्रस कह रही है कि डरी हुई तो बीज़ेपी है लोगसभा चुनाव की तारिक की भले ही घुशना नहीं हुई है लेकिन 36 गर में सत्ता का महा संग्राम शुरू हो चुका है बीज़ेपी कॉंग्रस के बीच जबानी जंग चुनावी लड़ाई के चरम पर पहुँचने का संकेत देने लगी है बीज़ेपी ने अपनी पहली सुची में लोगसभा चुनाव के लिए 36 गर के अपने सभी प्रत्याशियों की घुशना कर दी जिसके बाद जवाब में कॉंग्रस ने अपनी पहली सुची में 36 गर में 6 प्रत्याशियों की घुशना की जिसके बाद से बीजेपी और आक्रमक हो गई पूर्व सीम भुपेश बगेल की ग्रेन अगर दूर्ग को छोड़ राज़नान गाव प्रत्याशी बनाए जाने पर बीजेपी ने चुटकी ली डेप्टी सीम विजेश अर्मा ने कहा कि बगेल डर गए है अब जब बीजेपी ने कॉंग्रस को डरा हुआ बताया तो कॉंग्रस ने भी जवाब में बीजेपी को सहमा हुआ करार दिया प्रदेश अध्याक्षरफ दीपक बैजु ने कहा कि अभी तो हमारे च्छे प्रत्याशियों के घोशणा होई और पहली सुची देखकर ही बीजेपी डर गए पार्टी के भीटर सकता विरोधी लहर का डर सता रहा है भले ही विधान सबाद चुनाव हार गए लेकिन लोग सभा में जीत का बर्चम लहराएंगे जैसे जैसे लोग सबाद चुनाव की तारीख नजदी का रही है दोनों प्रमुख पार्टियों के बीच जुबानी जंग तेज होती जा रही है अभी तो चुनाव की तारीखों का एलान होना बाकी है ऐसे में जब तारीख की घुशना हो जाएगी तब सत्ता के सरवोच शिखर पर कबजे के लिए शुरू हुई इस दोड़ में अभी और संगर्ष देखने को मिलेगा तो कुर्सी की पेटी बांध लीजिए और मजा लीजिए इस सियासी सफर की नोग जोग का बीरे रिपोर्ट न्यूज एटीन और इसी के साथ ही सत्ता के महा संग्राम में फिलहाल के लेतना ही नमस्कार